आज के इस वीडियो में हम आपको मिर्च काटने के बाद हाथों में हो रही जलन से छुटकारा पाने के कुछ घरेलू उपाय बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला उपाय है आइस क्यूब और ठंडा पानी। यदि आपके हाथों में तेज जलन हो रही है मिर्च काटने की वजह से, तो उस वक्त अपने हाथों की जलन को दूर करने के लिए आइस क्यूब का इस्तेमाल करें। आइस क्यूब को एक बड़े से बर्तन में आप ठंडा पानी डालकर अपने दोनों हाथों को उसमें भिगोकर रखें जब तक आपको आराम नहीं मिल जाता। चार पाँच मिनट के अंदर ही आपको आराम मिल जाएगा। दूसरा उपाय है टूथपेस्ट। जहाँ पर भी आपके हाथों में जलन हो रही है, आप वहाँ पर टूथपेस्ट का एक लेयर लगा लीजिए अच्छे तरीके से। पाँच दस मिनट के अंदर ही आपको आराम मिल जाएगा। तीसरा उपाय है एलोवेरा। एलोवेरा जेल में औषधिक गुण पाए जाते हैं। इसके अलावा ये बहुत ठंडा भी होता है और हमारी त्वचा को ठंडक देता है। यदि आपके हाथों में मिर्च काटने की वजह से जलन हो रही है तो वहाँ पर आप एलोवेरा की एक लेयर लगाकर थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। थोड़ी देर में ही आपको आराम मिल जाएगा। चौथा उपाय है दूध, दही या मक्खन। मिर्च काटने से हाथों में हो रही जलन को दूर करने के लिए आप अपने हाथों में दूध, मक्खन या दही की एक लेयर लगाकर दो से पाँच मिनट के लिए आप छोड़ दीजिए। उसके बाद ठंडे पानी से धो लीजिए, जल्दी आपके हाथों की जलन दूर हो जाएगी। पांचवा उपाय है शहद यानी कि हनी। यदि मिर्च काटने से आपके हाथों में जलन हो रही है तो जहां पर भी आपके हाथ में जलन हो रही है आप वहां पर शहद की एक लेयर लगाकर पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दीजिए, आपके हाथों की जलन तुरंत गायब हो जाएगी। उपाय नंबर सिक्स है नींबू। यदि मिर्च काटने की वजह से आपके हाथों में जलन हो रही है तो नींबू के जूस को आप रुई की सहायता से अपने हाथों में अच्छी तरीके से लगा लीजिए। थोड़ी ही देर में आपको जलन से छुटकारा मिल जाएगा। ध्यान रखिए कि ज़्यादा रब करते हुए नहीं। अगर आप चाहते हैं कि मिर्च काटने से हाथ में हो रही जलन वाली समस्या आपको दोबारा ना हो तो मिर्च काटते समय आप ग्लव्स का इस्तेमाल करें या छोटी सी कैंची का इस्तेमाल करें, जिससे आप आसानी से मिर्च काट सकते हैं। या फिर ग्लव्स पहनकर आप मिर्च काटेंगे तो आपके हाथों में मिर्च नहीं लगेगी और इस जलन का सामना आपको कभी दोबारा नहीं करना पड़ेगा। ऐसे ही नए नए टिप्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। Thank you.